दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से हम लोग South America की लोकेशन, यहाँ के फिजिकल फीचर्स और यहाँ की कुछ महत्वपूर्ण कंट्रीज़ और उनसे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों को समझने का प्रयास करेंगे। तो सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं South America की लोकेशन से। तो आप इस पूरे वर्ल्ड मैप में देख सकते हैं, ये है South America का लोकेशन। यहाँ पास आप देखें तो आपको ये लाइन देखने को मिलेगी इक्वेटर, और जो ये लाइन है ये है प्राइम मेरिडियन, और ये दोनों लाइनें ही इस पूरे वर्ल्ड मैप को दो बराबर भागों में बांटती हैं। तो जो ये इक्वेटर है वो अर्थ को नॉर्दर्न और साउदर्न हेमिस्फीयर में बांटती है, और जो ये प्राइम मेरिडियन है ये ईस्टर्न और वेस्टर्न हेमिस्फीयर में बांटती है। तो यदि हम South America का लोकेशन हेमिस्फीयर के टर्म में देखने का प्रयास करें तो आप देखिए इक्वेटर के नीचे ही ज़्यादातर हिस्सा हमें South America का देखने को मिलेगा, कुछ हिस्सा आपको नॉर्थ हेमिस्फीयर में भी देखने को मिलेगा। यही कारण है कि ये वाला हिस्सा जो है उसको हम South America बोलते हैं और ऊपरी जो कॉन्टिनेंट है वो है नॉर्थ अमेरिका, क्योंकि ये नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में है। और फिर यदि हम बात करें ईस्टर्न और वेस्टर्न में, तो ये मेनली किस हेमिस्फीयर में है, वेस्टर्न हेमिस्फीयर में हमें देखने को मिलेगा। क्लियर? तो ये तो हो गया लोकेशन ऑफ South America. अब यदि हम इस South America की रैंक देखें एरिया और पॉपुलेशन वाइज, तो आपको South America की जो रैंक है वो एरिया में देखने को मिलेगी फोर्थ, पहले पर है एशिया, दूसरे पर अफ्रीका, तीसरे पर नॉर्थ अमेरिका, चौथे पर आएगा South America. और यदि हम बात पॉपुलेशन की करें तो इसकी रैंक हो जाएगी फिफ्थ, पहले पर है एशिया, दूसरे पर अफ्रीका, तीसरे पर यूरोप, चौथे पर नॉर्थ अमेरिका और पांचवें पर South America. अब हम कुछ और भी चीज़ें समझते हैं South America से ही रिलेटेड। तो आप देखिए जो ये South America की जितनी भी कंट्रीज़ हैं और जो यहाँ की पॉपुलेशन है वो ज़्यादातर कोस्टल रीजन्स में ही रहती है, चाहे वो यहाँ का ईस्टर्न कोस्टल प्लेन हो या फिर ये वेस्टर्न प्लेन हो, यहीं पास ही आपको ज़्यादातर पॉपुलेशन इस South America continent की देखने को आपको मिलेगी। South America continent बहुत सी चीज़ों के लिए वर्ल्ड वाइड फेमस है। हम देखते हैं कौन-कौन सी वो चीज़ें हैं। तो आप यहाँ पास देखेंगे आपको देखने को मिलेगा एक एंजल फॉल, जो कि वर्ल्ड का सबसे हाईएस्ट वाटरफॉल कंसीडर किया जाता है। इसके अलावा आप इस बेल्ट में आप देखेंगे western side of South America, तो आपको देखने को मिलेगी एक एंडीज माउंटेन, जो कि दुनिया की सबसे लॉन्गेस्ट माउंटेन रेंज भी कंसीडर की जाती है। इसके अलावा आप यहाँ पास देखें ये है अमेजन रिवर, जो कि पूरे वर्ल्ड की सबसे बिगेस्ट रिवर कंसीडर की जाती है। इसके अलावा आप यहाँ पास देखेंगे तो आपको देखने को मिलेगी एक लेक जिसका नाम है लेक टिटिकाका, जो कि वर्ल्ड की सबसे हाईएस्ट नेविगेबल लेक मानी जाती है। इसके अलावा यहीं पास आप देखेंगे बोलीविया की एक कैपिटल है लापाज, जो कि वर्ल्ड की सबसे हाईएस्ट कैपिटल सिटी मानी जाती है। फिर आप यहाँ पास देखें एक डिजर्ट है जिसका नाम है अटाकामा डिजर्ट, और ये अटाकामा डिजर्ट पूरी दुनिया में यदि हम ध्रुवों को छोड़ दें, नॉर्थ पोल और साउथ पोल को, तो उसके बाद ये अटाकामा डिजर्ट ही सबसे ज़्यादा ड्राइस्ट प्लेस पूरे वर्ल्ड में माना जाता है। अब हम South America के फिजिकल फीचर्स देख लेते हैं कि कहाँ पास कौन सा माउंटेन है, कहाँ पास कौन सा प्लेटू है, कहाँ पास कौन सी Rivers हैं, कहाँ पास कौन सी लेक्स हैं, कहाँ पास कौन से डिजर्ट्स हैं। तो सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं माउंटेन से ही। तो यदि आप South America के इस वेस्टर्न रीजन में देखें तो आपको यहाँ पास एक बहुत लंबी पर्वतमाला देखने को मिलेगी, जो कि दुनिया की सबसे लंबी माउंटेन रेंज भी कंसीडर की जाती है और इसका नाम है एंडीज माउंटेन, और इसकी कुल लंबाई है लगभग 7000 किलोमीटर, और ये हिमालय के बाद सबसे ज़्यादा हाईएस्ट माउंटेन रेंज भी कंसीडर की जाती है। और यदि हम इसकी हाईएस्ट पीक की बात करें तो आपको इस रीजन में देखने को मिलेगी अकांकागुआ, और उस अकांकागुआ की जो हाइट है वो है लगभग 6961 मीटर। अब हम South America के कुछ प्लेटू को देख लेते हैं। तो आप देखिए जो यहाँ पास बोलीवियन प्लेटू है, ये है माटो ग्रासो प्लेटू। यहाँ पास आप देखें तो आपको देखने को मिलेंगे गुयाना हाईलैंड्स, और यहाँ पास आपको देखने को मिलेंगे ब्राजीलियन हाईलैंड्स। तो ये यहाँ के इम्पोर्टेंट प्लेटू हैं या फिर ऊंचे स्थान हैं। फिर यदि हम यहाँ की कुछ इम्पोर्टेंट Rivers की बात करें तो आपको यहाँ पास देखने को मिलेगी वेनेजुएला वाले रीजन में ओरिनोको रिवर, और ये है world wide famous Amazon river. और यहाँ पास आप देखें तो आपको मिलेगी ये पराना रिवर, और इसकी कुछ ट्रिब्यूटरीज हैं उरुग्वे और पराग्वे। और यहाँ पास आप देखें तो आपको देखने को मिलेगी एक कोलोरेडो रिवर, और फिर है नीग्रो रिवर। क्लियर? तो ये यहाँ के इंपॉर्टेंट रिवर हैं, और ये Rivers कुछ प्लेन्स भी बनाती हैं। तो जैसे हम देखें जो ओरिनोको रिवर है तो ये जो प्लेन रीजन बनाती है उसका नाम है लानोज। और जो ये अमेजन है, अमेजन के जो रेन फॉरेस्ट हैं, उस पूरे रीजन को फिर हम बोलते हैं सेल्वाज। तो जो ये प्लेन्स हैं अमेजन के द्वारा बनाए गए उनको हम बोलते हैं सेल्वाज, और वेनेजुएला में जो है वो है लानोज। और यदि आप Brazil में देखें तो आपको इस रीजन में कंपोज ग्रासलैंड देखने को मिलेंगे, और Argentina में आपको पंपास ग्रासलैंड देखने को मिलेंगे और ये है एक और प्लेन रीजन जो है Gran Chaco plain region. Clear? तो these are the important plains of South America. फिर यदि हम बात करें यहाँ की कुछ लेक्स की, तो यहाँ पास आपको मेनली दो इम्पोर्टेंट लेक ही देखने को मिलेंगी। तो एक है यहाँ पास माराकाइबो लेक जो कि वेनेजुएला में है और South America की सबसे लार्जेस्ट लेक भी मानी जाती है। इसके अलावा यहाँ पास है लेक टिटिकाका जो आपको बोलीविया और पेरू के बॉर्डर में देखने को मिलेगी और ये दुनिया की सबसे ज़्यादा हाईएस्ट नेविगेबल लेक मानी जाती है। फिर यदि हम इधर के मेनली जो दो डिजर्ट इंपॉर्टेंट हैं वो हैं, एक अटाकामा डिजर्ट है और एक है पेटागोनिया डिजर्ट। तो इस रीजन में आप देखें ये, तो ये है अटाकामा डिजर्ट और ये है पेटागोनिया डिजर्ट। तो ये पेटागोनिया जो डिजर्ट है ये कोल्ड डिजर्ट है और ये ड्राई डिजर्ट है और ये वर्ल्ड का सबसे ज़्यादा ड्राइएस्ट प्लेस भी कंसीडर किया जाता है after north and south pole. Clear? South America के जितने भी फिजिकल फीचर्स हैं उनमें से सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट हैं वो हैं अमेजन के रेन फॉरेस्ट। इनका इम्पोर्टेंस क्यों बढ़ जाता है? क्योंकि यहाँ पास बहुत से पशु पक्षी और आपको यहाँ पास जानवर देखने को मिलेंगे, वो पूरी तरीके से इस अमेजन रेन फॉरेस्ट पर ही निर्भर हैं। न केवल जानवर, ह्यूमन बींग्स भी बहुत ज़्यादा निर्भर हैं इन अमेजन रेन फॉरेस्ट पर ही। क्यों? क्योंकि ये पृथ्वी की एक बहुत ज़्यादा हिस्से की जो ऑक्सीजन है उसका प्रोडक्शन करते हैं और यही कारण है कि इन अमेजन रेन फॉरेस्ट को हम लंग्स ऑफ द प्लानेट या फिर अर्थ के जो फेफड़े हैं वो भी हम कहते हैं। ये यहाँ पास आप देख सकते हैं अमेजन रिवर। तो आप रिवर के चारों तरफ आप देखें तो आपको फॉरेस्ट ही फॉरेस्ट देखने को मिलेगा। ये पूरा फॉरेस्टेड रीजन ही है, लेकिन इस फॉरेस्ट की अब धीरे-धीरे समस्याएं बढ़ती जा रही हैं और जो दो सबसे बड़ी समस्याएं हैं वो है एक डिफॉरेस्टेशन और दूसरा है फॉरेस्ट फायर। तो आप देखिए डिफॉरेस्टेशन जो होता है उसका प्रमुख कारण है शिफ्टिंग एग्रीकल्चर। यहाँ के लोग अभी भी शिफ्टिंग एग्रीकल्चर को ही प्रैक्टिस में लेते हैं। शिफ्टिंग एग्रीकल्चर का मतलब क्या होता है कि वनों पर आग लगाना, खेती करना और फिर दूसरे रीजन पर चला, चले जाना। तो आप देखेंगे कई यहाँ पास पैचेस आपको देखने को मिलेंगे। ये यहाँ पास मान लीजिए खेती की और फिर इस सॉइल की फर्टिलिटी खत्म हो गई तो फिर वो दूसरे रीजन में चले जाएंगे। ऐसे करते करते हुआ क्या है कि अमेजन का जो फॉरेस्ट है वो बहुत ज़्यादा आज की डेट में डिफॉरेस्टेड हो चुका है और आज की डेट में आपको कई बार फॉरेस्ट फायर की घटनाएं भी देखने को मिलती होंगी। अब हम South America की कुछ important countries को देख लेते हैं। तो शुरुआत करते हैं हम लोग Brazil से। तो आप इस रीजन में देखें, ये है Brazil और ये South America की सबसे बड़ी कंट्री भी है। और इसकी यदि हम राजधानी की बात करें तो है ब्राजीलिया, लेकिन यदि हम यहाँ के सबसे बड़े शहर की बात करें तो वो है साओ पाउलो। और यहाँ का एक और इम्पोर्टेंट शहर है जो है रियो डी जेनेरो। क्लियर। और ये जो कंट्री है ये इस पूरे South America का लगभग 47% एरिया क्या है, कवर करती है। तो आप समझ सकते हैं कि ये कितनी बड़ी कंट्री है। और इस Brazil का लगभग सभी देशों से बॉर्डर टच होता है, एक्सेप्ट यहाँ पास आप देखिए जो ये EQUADOR है वो और चिली, इन दो देशों को छोड़कर जितने भी देश हैं उन सभी का बॉर्डर Brazil से टच होता है। चाहे आप यहाँ पास उरुग्वे देख सकते हैं, ये Argentina है, पराग्वे है, बोलीविया है, Columbia हो गया, वेनेजुएला है, गुयाना है, सूरीनाम है। तो ये सभी कंट्रीज़ क्या है, बॉर्डर शेयर करती हैं Brazil से। केवल दो कंट्रीज ही हैं इस South America में जो Brazil से बॉर्डर टच नहीं करती हैं, तो एक है EQUADOR और दूसरी है चिली। और ख़ास बात क्या है Brazil की, Brazil एकमात्र कंट्री है ऐसी पूरे वर्ल्ड में जहां पास से इक्वेटर भी निकलती है और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न भी निकलती है। इसके अलावा पूरे वर्ल्ड में कहीं भी ऐसी कंट्री नहीं है जहां पास से इक्वेटर भी गुजरता हो और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न भी गुजरता हो। इसके अलावा जो Brazil है, यदि हम उसको नॉर्थ टू साउथ में यदि हम उसकी लेंथ देखें तो ये पूरे वर्ल्ड की सबसे लॉन्गेस्ट कंट्री भी मानी जाती है। और इसकी कुल लंबाई यदि हम देखें नॉर्थ टू साउथ वो है लगभग चार हज़ार तीन सौ पंचानबे किलोमीटर। क्लियर। और हम जानते हैं कि जो यूरोपियंस थे, चाहे उनमें ब्रिटिश रहे हों, चाहे पुर्तगीज़ रहे हों, चाहे स्पेन से लोग आए रहे हों, चाहे फ्रांसीसी रहे हों, उन सभी ने क्या किया, वर्ल्ड में एक समय पर कोलोनाइज़ किया। तो ये South America भी एक तरीके से कोलोनाइजेशन का ही रिजल्ट है। तो यहाँ पास Brazil में पुर्तगाली आए और पुर्तगालियों ने ही इस रीजन पर पूरा कब्जा किया और प्रेजेंट में यहाँ की जो ऑफिशियल लैंग्वेज है वो भी क्या है, पुर्तगीज़ ही है। और Brazil पूरे वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा पुर्तगीज़ भाषा को बोलने वाली कंट्री भी मानी जाती है। इसके अलावा यदि हम इधर की कुछ इंपॉर्टेंट रिवर्स की बात करें तो आपको यहाँ पास देखने को मिलेगी, एक है अमेजन रिवर और दूसरी है यहाँ पास पराना रिवर। और जो Brazil है ये South America की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था भी है। लगभग 50% जीडीपी इस पूरे South America की केवल Brazil की मानी जाती है। और ये वर्तमान में एक रीजनल पावर के रूप में उभर रहा है, इसलिए इसको कई जो भी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है उसमें इसको क्या है, मेंबर बनाया जा रहा है, जिसका जो सबसे फेमस एग्जांपल है वो है ब्रिक्स।
ये पांच देशों का समूह है जिसमें Brazil शामिल है, रसिया है, इंडिया है, चाइना है और साउथ अफ्रीका है। इसके अलावा Brazil ही पूरे वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा कॉफ़ी का उत्पादन भी करता है। अब हम South America की दूसरी महत्वपूर्ण कंट्री की बात करते हैं, वो है अर्जेंटीना। और अर्जेंटीना का आप लोकेशन यहाँ पास देख सकते हैं और इसकी जो राजधानी है वो है ब्यूनस आयर्स और ब्यूनस आयर्स का लोकेशन है यहाँ पास। और अर्जेंटीना इस South America की सेकंड लार्जेस्ट कंट्री मानी जाती है in terms of area and economy both. और यहाँ पास यदि आप देखें तो एक रिवर है पराना रिवर, और पराना रिवर में ही आपको Brazil और अर्जेंटीना के बॉर्डर पर एक बहुत बड़ा वाटरफॉल देखने को मिलेगा पूरे दुनिया का, जिसका नाम है इक्वाजू फॉल। क्लियर। और इसके अलावा आप देखें यहाँ पास जो एंडीज माउंटेन है उसकी जो हाईएस्ट पीक है अकंकागुआ, वो भी आपको अर्जेंटीना में ही देखने को मिलेगी। इसके अलावा आप इस रीजन में देखें जो ग्रासलैंड्स हैं उनका नाम है पंपाज, और यहाँ पास घास पाई जाती है, उस घास का नाम है अल्फाल्फा, जो कि एक तरीके से बहुत न्यूट्रिएंट रिच है और पशु जो भी उसको खाते हैं वो बहुत अच्छा एक तरीके से मिल्क और मीट के प्रोडक्शन में वो सहायता प्रदान करते हैं। क्लियर। और यहाँ का यदि हम डिजर्ट की बात करें तो आपको इस रीजन में देखने को मिलेगा एक डिजर्ट जिसका नाम है पेटागोनिया डिजर्ट, जो कि यहाँ का कोल्ड डिजर्ट भी माना जाता है। और फिर यहाँ पास आप दो शहर देखें, एक है यहाँ पास ब्यूनस आयर्स ही और ये है वालपराइसो, और इन दोनों को जोड़ने वाला एक रेलवे रूट है जिसको हम बोलते हैं ट्रांस एंडियन रेलवे, क्योंकि ये एंडीज माउंटेन को एक तरीके से पार करता है और ट्रांस कॉन्टिनेंटल रेलवे भी हम कह सकते हैं क्योंकि ये एक छोर से दूसरे छोर तक जाता है। अब हम देख लेते हैं चिली को। तो आपको पैसिफिक ओशियन और एंडीज माउंटेन के बीच में एक बहुत ही सक्रिय लेकिन लंबी कंट्री देखने को मिलेगी और यही है चिली। और इसके यदि हम कैपिटल की बात करें तो वो है सेंटियागो, और ये दुनिया की सबसे साउदर्न मोस्ट कंट्री भी मानी जाती है। और ये बहुत एक तरीके से बहुत लंबी कंट्री भी है और इसकी हम कुल लंबाई की बात करें तो लगभग तैंतालीस हज़ार किलोमीटर इसकी लंबाई है। और हम जानते हैं कि जो ये चिली है एक तरीके से रिंग ऑफ फायर के जोन में आती है, तो यहाँ पास आपको वोल्केनो इरप्शन और जो अर्थक्वेक है उनकी घटनाएं आपको यहाँ पास देखने को मिलती रहेंगी। इसके अलावा यदि हम बात करें सेंट्रल चिली की, यहाँ पास तो यहाँ पास क्लाइमेट पाया जाता है मेडिटेरियन टाइप का। और इस मेडिटेरियन टाइप ऑफ क्लाइमेट की खास विशेषता क्या होती है कि यहाँ पास ठंडियों में ज़्यादा बारिश होती है और गर्मियाँ बिल्कुल सूखी रहती हैं, और इस तरीके का जो मौसम है वो खट्टे फलों के लिए बहुत ही अच्छा माना जाता है। फिर आप यहाँ पास देखें ये है वालपराइजो और ये है ब्यूनस आयर्स, और इन दोनों को जोड़ता है एक रेल रूट जिसका नाम है ट्रांस एंडियन। क्लियर। इसके अलावा चिली जो है वो इस South America की सबसे ज़्यादा डेवलप्ड कंट्री भी मानी जाती है, और यदि हम ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स की बात करें तो सबसे ज़्यादा हाई चिली का ही माना जाता है। फिर यहाँ पास जो इम्पोर्टेंट फीचर है वो है अटाकामा डिजर्ट, और ये अटाकामा डिजर्ट सबसे ज़्यादा ड्राइस्ट प्लेस माना जाता है यदि हम नॉर्थ पोल और साउथ पोल को छोड़ दें तब। और इस अटाकामा डिजर्ट में ही बहुत ज़्यादा आपको कॉपर और नाइट्रेट के भंडार आपको देखने को मिलेंगे। और जो चिली है ये कॉपर के प्रोडक्शन के लिए वर्ल्ड वाइड फेमस है। आप देखिए लगभग पूरे कॉपर का वन थर्ड प्रोडक्शन केवल चिली करता है, और कॉपर ही चिली की जो इकोनॉमी है उसका एक तरीके से बेस है। आप देखिए लगभग जो ट्वेंटी परसेंट चिली की जीडीपी है वो कॉपर से आती है, और एक्सपोर्ट जो भी चिली करता है दूसरे देशों को उसका सिक्सटी परसेंट शेयर भी किसको जाता है, कॉपर को। अब हम बात करते हैं बोलीविया की। तो यदि आप बोलीविया का लोकेशन देखें तो ये है बोलीविया, और यहाँ पास आप देखें तो इसकी जो कैपिटल है वो है लापाज, और लापाज पूरे वर्ल्ड की सबसे हाईएस्ट कैपिटल सिटी मानी जाती है। और बोलीविया में ही आप देखें यहाँ पास एक लेक है, वो है लेक टिटिकाका, और लेक टिटिकाका दुनिया की सबसे ऊंची नेविगेबल लेक मानी जाती है। और यदि हम देखें बोलीविया जो ये कंट्री है ये एक तरीके से पूरी तरह क्या है, लैंड लॉक्ड कंट्री है। और लैंड लॉक्ड कंट्री का मतलब क्या होता है, ऐसी कंट्री जिसका बॉर्डर ओशियन से बिल्कुल भी कनेक्ट ना हो। तो South America में केवल दो ही कंट्री हैं जो लैंड लॉक्ड हैं, एक है बोलीविया और दूसरी है पराग्वे। और बाकी जितनी भी कंट्रीज हैं South America में सभी का बॉर्डर कहीं ना कहीं ओशियन से टच होता है। क्लियर। और यहाँ पास बोलीविया में पर्याप्त मात्रा में नेचुरल गैस के रिजर्व भी देखने को मिलते हैं, और South America में इसकी जो रैंक है नेचुरल गैस के मामले में वो है सेकेंड। और यूएस जियोलॉजिकल सर्विस का एक सर्वे हुआ था जिसमें इन्होंने क्या बताया कि जो लिथियम है उसके लगभग 50 टू 70 परसेंट जो रिजर्व है वो केवल बोलीविया में ही पाए जाते हैं। और लिथियम हम जानते हैं कि भविष्य में जो भी इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स आएंगे उनके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगा। क्लियर। तो इस तरीके से हम बोलीविया के इम्पोर्टेंस को समझ सकते हैं। अब हम बात करते हैं उरुग्वे की। तो आप उरुग्वे का यहाँ पास लोकेशन देख सकते हैं। इसकी जो कैपिटल है वो है मोंटेवीडियो। और यदि हम यहाँ पास ये जो सूरीनाम है उसको छोड़ दें तो उसके बाद ये सेकंड स्मॉलेस्ट कंट्री मानी जाती है इस South America की। लेकिन यदि हम अर्बनाइजेशन की बात करें तो ये मोस्ट अर्बनाइज कंट्री है South America की। इसके अलावा जो ये उरुग्वे है ये इस South America की एकमात्र ऐसी कंट्री है जो कि पूरी तरीके से ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न के साउथ में है।
बाकी ज़्यादातर कंट्रीज यहाँ पास क्या है, कुछ ना कुछ हिस्सा उनका ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न के नॉर्थ में है, एक्सेप्ट उरुग्वे। क्लियर। फिर बात यदि हम करें पराग्वे की, तो पराग्वे एक तरीके से मैंने बताया लैंडलॉक कंट्री है और ये यहाँ की स्मॉलेस्ट लैंडलॉक कंट्री भी मानी जाती है। अब हम बात करते हैं पेरू की। तो यदि आप पेरू का लोकेशन देखें तो आपको यहाँ पास पेरू देखने को मिल जाएगा। और यदि हम इसकी कैपिटल की बात करें तो वो है लीमा। और पेरू Brazil और अर्जेंटीना के बाद थर्ड लार्जेस्ट कंट्री मानी जाती है इन टर्म्स ऑफ एरिया। और यदि हम फिश प्रोडक्शन की बात करें तो इस South America में सबसे ज़्यादा फिश प्रोडक्शन पेरू ही करता है। और ज़्यादा प्रोडक्शन होने का जो मेन कारण है वो है यहाँ पास हम्बोल्ट करंट का चलना। हम्बोल्ट जो कोल्ड करंट है, ओशियन करंट से, वो यहाँ पास से चलती है और यही कारण है कि यहाँ पास सबसे ज़्यादा फिश प्रोडक्शन आपको देखने को मिलेगा। फिर बात हम करते हैं EQUADOR की। तो इसकी जो कैपिटल है वो है क्यूटो। और EQUADOR इसका नाम क्यों पड़ा? क्योंकि इक्वेटर में ही इसका लोकेशन है। और यदि हम इक्वेटर में जितनी भी कंट्रीज़ हैं वर्ल्ड में, यदि देखें कि सबसे वेस्टर्न मोस्ट कंट्री कौन सी है जो इक्वेटर में लोकेटेड है, तो वो भी कौन है? EQUADOR. और EQUADOR बनाना प्रोडक्शन के लिए वर्ल्ड में फेमस है और सबसे ज़्यादा बनाना का एक्सपोर्ट भी वर्ल्ड में EQUADOR ही करता है। फिर यदि हम देखें Columbia को, तो ये है यहाँ पास Columbia और इसकी जो कैपिटल है वो है बोगोटा। और ये Columbia का नाम Columbia मेनली पड़ा क्रिस्टोफर कोलंबस, जो कि इटालियन एक्सप्लोरर थे, उनके नाम पर। उन्होंने ही नॉर्थ अमेरिका और South America की खोज की थी और उनके नाम पर ही इस कंट्री का नाम क्या हो गया, Columbia. और Columbia में Brazil के बाद सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन रहती है। और यदि हम इकोनॉमी की बात करें तो इकोनॉमी में थर्ड रैंक आ जाएगी after Brazil and Argentina. Clear. अब हम बात करते हैं वेनेजुएला की। तो आप पहले वेनेजुएला का लोकेशन देख लीजिए। तो यहाँ पास ये है वेनेजुएला और यहाँ की जो राजधानी वो है काराकस। और यहाँ के जो प्लेन्स हैं उनको हम बोलते हैं लानोज। और यहाँ पास आप देखेंगे ओरिनोको रिवर है और उसकी एक ट्रिब्यूटरी है जहाँ पास दुनिया का सबसे हाईएस्ट वाटरफॉल है जिसका नाम है एंजल वाटरफॉल। और यहाँ पास आप देखें वेनेजुएला में एक लेक है माराकाइबो लेक, और इस माराकाइबो लेक में ही पर्याप्त मात्रा में पेट्रोलियम और नेचुरल गैस के रिजर्व आपको देखने को मिलेंगे। और जितनी भी साउथ अमेरिकन कंट्रीज़ हैं उन सब में से सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन पेट्रोलियम और नेचुरल गैस का वेनेजुएला ही करता है। आप देखें पूरे वर्ल्ड का लगभग 17.5% जो पेट्रोलियम का रिजर्व है वो केवल वेनेजुएला के ही पास है।
और यहाँ की जो इकोनॉमी है वो पूरी तरीके से पेट्रोलियम पर ही डिपेंडेंट है। लगभग जीडीपी का वन थर्ड और वेनेजुएला जितना भी एक्सपोर्ट करता है उसका लगभग 80% पेट्रोलियम से ही वेनेजुएला को मिलता है। साथ ही साथ गवर्नमेंट की भी जो इनकम है वो पूरी तरीके से पेट्रोलियम पर ही निर्भर है। और वेनेजुएला में ही आपको सबसे चीपेस्ट पेट्रोल देखने को मिलेगा, मात्र 1.45 रुपीज़ पर लीटर, दो रुपये से भी कम है। और इतना सस्ता होने का प्रमुख कारण क्या है कि यहाँ पास तो पहली बात उत्पादन होता है, और दूसरी जो सबसे बड़ा कारण है वो है कि यहाँ की जो सरकार है वो बहुत ज़्यादा यहाँ पास सब्सिडी दे देती है। फिर हम बात करते हैं कुछ और देशों की, जैसे सूरीनाम और फ्रेंच गुयाना। तो आप सूरीनाम का लोकेशन देखें तो यहाँ पास आपको सूरीनाम देखने को मिलेगा। इसकी राजधानी है पारामैरिबो। यहाँ पास है गुयाना जो है, जिसकी कैपिटल है जॉर्ज टाउन। तो जो सूरीनाम है ये यहाँ की सबसे स्मॉलेस्ट कंट्री मानी जाती है इन टर्म्स ऑफ एरिया। और जो यहाँ पास आप देखिए एक और कंट्री है छोटी सी, ये है फ्रेंच गुयाना। तो ये कंट्री एकमात्र ऐसी कंट्री है जिस पर पूरी तरीके से किसी यूरोपियन कंट्री का अधिकार है, और इस फ्रेंच गुयाना पर फ्रांस का अधिकार है। और वहाँ पास बहुत ही इम्पोर्टेंट स्पेस सेंटर है यूरोप का, जो कि कोरू में इस्टेब्लिश है, और यहाँ से यूरोप के बहुत से जो सैटेलाइट हैं वो लॉन्च किए जाते हैं। क्लियर?